हेलो डियर स्टूडेंट, कैसे हैं बच्चे आप लोग? बच्चे आज के क्लास में हम Trigonometry का एक सुपर ट्रिक लेकर के आए हैं आपके लिए। अभी आप देखिए आपके इस व्हाइट बोर्ड स्क्रीन पर अभी आपको दो सवाल दिख रहा होगा और ये दोनों सवाल हम पलक झपकते बना देंगे। बड़ा ही सिंपल सा ये प्रॉब्लम है, देख करके आपको बहुत ज़्यादा हार्ड लग रहा होगा, लेकिन ऐसे सवालों को हम दो से तीन सेकंड के अंदर बनाने का आपको एक shortcut ट्रिक देने जा रहे हैं जो कि आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होगा। आगे आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम को कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए जाएंगे तो उसमें भी आपको ये ट्रिक जो है काफ़ी अधिक हेल्पफुल होने वाला है। तो आइए देखते हैं इसमें कौन सा ट्रिक हम यूज करेंगे। पहले हम आपको जो बताएं कि दो से तीन सेकंड के अंदर ये सवाल बन जाएगा, तो हम पहले दो से तीन सेकंड के अंदर आपको बना करके दिखा देते हैं। इसका आंसर हो जाएगा वन और इसका आंसर हो जाएगा वन बाई रूट थ्री। तो आपने देखा कि पाँच छः सेकंड के अंदर दोनों सवाल जो है आपका बन करके तैयार हो गया। अब इसके पीछे का टेक्निक क्या है उसको समझना है। आइए, एक चीज सिंपल सा फंडा है कि theta one plus theta two, अगर किसी दो एंगल का सम 90 डिग्री के इक्वल हो तो ध्यान दीजिएगा, अगर दो एंगल का सम 90 डिग्री के इक्वल हो तो tan theta one into tan theta two ये ऑलवेज इक्वल टू वन होगा। ठीक उसी तरह से cot theta one into cot theta two भी ऑलवेज इक्वल टू क्या होगा, वन। ये जो है ये आपका ब्रह्मास्त्र हो गया ऐसे सवालों को सॉल्व करने का। तो theta one plus theta two is equal to यदि 90 डिग्री है तो tan theta one into tan theta two is equal to one और cot theta one into cot theta two is equal to क्या हो जाएगा, वन। ठीक उसी तरह से वाइस वर्सा, वाइस वर्सा मीन्स कि अगर ये होता है तो ये होता है। If theta 1 plus theta 2 is equal to 90 degree, then tan theta 1 into tan theta is equal to 1 and cot theta 1 into cot theta is equal to 1. Vice versa बोले इसका मतलब कि यदि ऐसा है तो ऐसा होगा, यानी if tan theta 1 into tan theta 2 is equal to कहीं 1 लिखा हुआ है तो समझ जाइए कि theta 1 plus theta 2 कितना होगा, 90 ही होगा। या यदि कहीं पर cot theta 1 into cot theta 2 is equal to 1 लिखा हुआ है तो वहां समझ जाना है कि थीटा 1 प्लस थीटा 2 क्या होगा, 90 ही होगा। तो आइए, तो अब आपको जैसे देखिए तो यहाँ 15 डिग्री है और यहाँ कितना डिग्री है, 75 डिग्री। 15 डिग्री प्लस 75 डिग्री, इसका सम कितना होता है, 90 डिग्री होता है। तो सर tan 15 इंटू tan 75 कितना होना चाहिए, 1 होना चाहिए। अभी हमने बताया आपको कि अगर थीटा 1 प्लस थीटा 2 90 डिग्री हो तो tan theta 1 into tan theta 2 is equal to 1 ही होता है। तो 15 प्लस 75 90 होता है, इसलिए tan 15 इंटू tan 75 कितना हो गया, 1। फिर दे-, जरा देखिए तो tan 30 इंटू tan 60, तो सर 60 प्लस 30 90 होता है, इसलिए tan 30 इंटू tan 60 का वैल्यू भी कितना डालेंगे, 1 डालेंगे। और फिर और ये कौन नहीं जानता है कि tan 45 का वैल्यू 1 होता है। तो सर ये क्या आ गया, 3 1 आ गया, 1 इंटू 1 इंटू 1, ये क्या होगा, 1 हो जाएगा इसका आंसर। सिंपल सा प्रॉब्लम था। आइए अब सेकेंड क्वेश्चन देखते हैं। If tan 5 theta into tan 4 theta is equal to 1, then find tan 3 theta. हमने अभी आपको बताया कि अगर कहीं पर tan theta 1 into tan theta 2 is equal to 1 लिखा हुआ है तो समझना है आपको कि थीटा 1 प्लस थीटा 2 कितना होगा, 90। सर सेम बात लिखी हुई है यहाँ, चलिए इसको हम थोड़ा मिटा देते हैं। 1 बाई रूट थ्री आंसर है, आप देखिएगा मैच कर जाएगा आपका। ये देखिए five theta tan five theta into tan four theta is equal to 1 है। तो सर ये जो आपका फंडा है ये क्या बोलता है, ये बोलता है कि सर 5 थीटा प्लस 4 थीटा कितना होना चाहिए, बोलो 90 डिग्री होना चाहिए। तो 5 थीटा प्लस 4 थीटा कितना, 9 theta, 9 theta is equal to 90 degree, तो 9 से कैंसिल हो गया 10 बार में, थीटा कितना आ गया भाई, 10 डिग्री। अब हमको किसका वैल्यू फाइंड आउट करना है, हमको फाइंड आउट करना है टेन थ्री थीटा का वैल्यू। किसका वैल्यू, टेन थ्री थीटा का वैल्यू। तो जरा बताओ मेरे भाई, टेन थ्री थीटा के जगह पे कितना है, 10 डिग्री है, तो थ्री इंटू टेन कितना होता है, 30 डिग्री होता है। और टेन थर्टी डिग्री तो सिंपल बच्चा को याद होगा, 4 क्लास में पढ़ने वाले स्टूडेंट को। टेन थर्टी डिग्री का मान कितना, 1 बाई रूट थ्री। अदरवाइज मत लीजिएगा कि 4 क्लास के बच्चा को कैसे Trigonometry याद हो जाएगा। कहने का मतलब कि छोटे से छोटे बच्चे यानी टेंथ नाइन्थ के बच्चे को भी क्या होगा, टेन थर्टी डिग्री का वैल्यू याद होगा, समझ गए। तो 1 बाई रूट थ्री। तो बड़ा ही सिंपल सा ये प्रॉब्लम है। तो आई होप कि आपको ये ट्रिक समझ में आया होगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें।